Hello friends, welcome to my channel Apnirasoi.
आज हम बनाएंगे बिल्कुल मार्केट के जैसा एकदम क्रिस्पी और मसालेदार dalmoth. बहुत ही आसान है घर पे इसे बनाना। तो एक कटोरी हमने चना दाल लिया है, इसे हम पाँच छः घंटे के लिए भिगो के रख देंगे फूलने के लिए। और इसमें चुटकी भर हम खाने वाला सोडा डाल देंगे। तो छोटी चम्मच से एक चौथाई चम्मच हमने ये खाने वाला सोडा डाला है। तो इसे स्किप मत करिएगा, खाने वाला सोडा ज़रूर डालिएगा। इससे ये चना दाल जो है काफ़ी अच्छे से फूल जाता है। dalmoth बहुत अच्छे से बनते हैं, एकदम खस्ता क्रिस्पी क्रिस्पी होते हैं पर कड़क नहीं होते, एकदम खस्ता से बनते हैं। तो इसे हम पाँच छः घंटे के लिए रहने देते हैं फूलने के लिए। जब ये अच्छे से फूल जाए, पाँच छः घंटे हो गए हैं, चना दाल अच्छे से फूल गया है, तो अब इसे तीन चार बार हमें अच्छे से धो लेना, जब तक ये पानी जो है एकदम साफ ना हो जाए, क्लियर ना हो जाए। उसके बाद हम छन्नी में इसे छान लेंगे और एक कॉटन कपड़े पे इस चना दाल को हम अच्छे से फैला देंगे ताकि इसमें थोड़ा बहुत भी पानी रहे तो वो सारा सूख जाए, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर न रहे। तो इसे धूप में या फिर पंखे के नीचे सुखाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप पाँच मिनट के लिए कॉटन कपड़े पे इसे फैला दें, इसका जो मॉइस्चर है सारा वो सूख जाएगा। बस उतना ही सुखाना है, ज़्यादा नहीं सुखाना है। तो इस तरीके से हल्का हल्का सा आप तौलिए से या फिर जिस कपड़े पे आपने फैला रखा हो उससे हल्का हल्का सा पोंछ दें, ऊपर से जो पानी है वो बस सूख जाना चाहिए। तो जब तक हम घर पे कोई भी चीज़ नहीं बनाते हैं तब तक लगता है कि इसे बनाना बहुत ही मुश्किल है और मार्केट से ख़रीदते रहते हैं, पर एक बार आप बना लें तो फिर आपको लगने लगता है कि बहुत ही ईजी है। एक प्लेट में हम कुछ मसाले निकाल लेंगे, तो नमक, काला नमक, थोड़ी सी चाट मसाला, उसके बाद हम काली मिर्च का पाउडर और मिर्ची पाउडर लिए हैं। आप चाहें तो सारे मसालों को अंदाजे से मिक्स करके भी ले सकते हैं या फिर इस तरीके से अलग-अलग निकाल के रख लें, क्योंकि dalmoth को फ्राई करने के बाद हमें गरम-गरम में ही ये सारे मसाले डालने हैं। तो ये जो चना दाल है अच्छे से सूख गया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो इस तरह का आपके पास अगर स्टील का छन्नी हो तो आप उसे ले लें। इसे dalmoth को फ्राई करने के लिए बहुत ही आसानी हो जाती है इस छन्नी में डाल के फ्राई करने में। डायरेक्ट कढ़ाई में डाल के भी आप फ्राई कर सकते हो, पर निकालने वक्त थोड़ी मुश्किल होती है, जल्दी से निकलती नहीं है। और अगर इस छन्नी में आप चना दाल को डाल के उसके बाद आप कढ़ाई में डिप करके वैसे फ्राई करें तो बिल्कुल ही आसान होती है निकालना। तो एक गहरे वाले हम कढ़ाई यूज करेंगे क्योंकि हमें छन्नी को ऐसे डुबो के फ्राई करना है, इसलिए अगर आप डायरेक्ट कढ़ाई में ऐसे डाल के फ्राई कर रहे हैं तो आप कैसा भी कढ़ाई ले सकते हैं। तो ये देखिए, इस फ्लेम को हम हाई पे रखेंगे, हाई फ्लेम पे इसे हम फ्राई करेंगे। और जब आप इसे फ्राई करना शुरू करेंगे तो ये देखिए काफ़ी सारे बबल्स आएंगे और धीरे धीरे जैसे जैसे ये दाल जो है फ्राई होते जाएगा, बबल्स कम होते जाएंगे। आप बीच बीच में इसे चम्मच से चलाते जाएं और एकदम जब बबल्स आने बंद हो जाएं एकदम, तो आप समझिए कि ये चना दाल जो है अच्छे से फ्राई हो गया है। और जब तक बबल्स आ रहे हैं मतलब कि आपका जो ये चना दाल है अच्छे से अभी फ्राई नहीं हुआ है। वैसे आप इसे चेक भी कर सकते हैं बीच में निकाल कर। तो ये देखिए यहाँ पे बबल्स आने एकदम बंद हो गए हैं और दाल भी काफ़ी फूले फूले नज़र आ रहे हैं। आप एक दाल को निकाल के चेक कर सकते हैं खा के, या फिर आप छुएंगे तो वो आपको पता चल जाएगा कि फ्राई हुआ है कि नहीं। तो ये देखिए, तो ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया है। यहाँ पे साउंड से भी आपको पता चल जाएगा कि दाल जो है क्रिस्पी हो गया है। देखा ना आपने कितना क्रिस्पी हो गया है ये दाल। तो बस इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम सारे चना दाल को फ्राई कर लेंगे। बस यही ध्यान रखना है कि उसे हम डीप करके रखेंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे और जब तक बबल्स आने बंद नहीं होंगे तब तक हमें इन्हें फ्राई करना है। बबल्स आने बंद हो जाएंगे मतलब कि ये दाल जो अच्छे से फ्राई हो गया है, पर आप फिर भी एक बार आप चेक करके देख लें खाकर। तो ये सारे दाल फ्राई हो गए हैं। तो अब गरम-गरम में ही मसाले इसमें मिक्स कर लेंगे। ठंडा होने पे मसाला मिक्स करेंगे तो अच्छे से मिक्स नहीं होगा, तो गरम-गरम में मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा काला नमक, चाट मसाला, काली मिर्च का पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम ये मसाले डालेंगे और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये dalmoth ठंडा हो जाए उसके बाद एयर टाइट डब्बे में भर के आप रख लें। आप महीने भर खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। टेस्ट में बिल्कुल मार्केट की जैसा ये dalmoth बना है, एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो शाम की चाय के साथ खाने के लिए बिल्कुल हल्का फुल्का सा स्नैक्स है, एक बार बना लीजिए तो महीने तक एकदम निश्चिंत रहिए। बच्चों को भी ये बहुत पसंद आती है। हाँ, बच्चे अगर मिर्ची नहीं खाते तो मिर्ची पाउडर छोड़ के बाकी सारी चीज़ें मिक्स कर लें। तो ये देखिए एकदम क्रिस्पी खस्ता ये dalmoth बन के तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो मैं आपसे फिर मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें।